Hello friends, Indian food recipes channel में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे एकदम सिंपल मसाला khichdi. जब भी एकदम पूरा खाना खाने की बिल्कुल इच्छा ना हो तो बस ये khichdi बनाइए और आपका पेट भी भर जाएगा और मज़ा आ जाएगा आपको। तो चलिए आज की ये सिंपल और मसालेदार रेसिपी शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए हम लेंगे कुछ सब्जियाँ। तो मैंने यहाँ पे लिए है दो मीडियम साइज़ के प्याज, इन्हें ऐसे लंबे पीसेस में काट लें। साथ ही साथ मैंने यूज़ किए हैं दो हरी मिर्चें, एक छोटा टुकड़ा गाजर, थोड़े से फूल गोभी के फूल, एक मीडियम साइज़ का आलू उसे भी टुकड़ों में काट लिया, कूटे हुए अदरक लहसुन और आधा कप फ्रोज़न मटर। अगर आप चाहें तो आप फ्रेश मटर का भी यूज़ कर सकते हैं, दोनों का रिज़ल्ट सेम ही आएगा। इसके बाद एक बर्तन में हम लेंगे चावल। तो यहाँ पे मैंने एकदम शॉर्ट ग्रेन यानी कि छोटे चावल यूज़ किए हैं। अगर आप चाहें तो लॉन्ग ग्रेन यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ऐसे छोटे चावल से जो khichdi बनती है ना वो बहुत ही टेस्टी बनती है। फिर हम इसमें डालेंगे एक कप Moong Dal. तो एक कप चावल के लिए एक कप Moong Dal, यही रेशियो रखें तभी आपकी khichdi एकदम मज़ेदार बनेगी। अब इस चावल और दाल को हम कम से कम दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लेंगे। अब हम इस चावल और दाल को अच्छे से वॉश करने के बाद इसे कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए ऐसे छोड़ देंगे। पैरेलली यहाँ पे हम एक Pressure Cooker में दो टेबलस्पून तेल डालेंगे। इसी के साथ हम डाल देंगे दो टेबलस्पून शुद्ध देसी घी। अगर आप चाहें तो पूरी देसी घी में भी बना सकते हैं, लेकिन उसे मिक्स करेंगे ना तभी उसका टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। तेल और घी अच्छे से गर्म होते ही हम इसमें डाल देंगे एक Tej Patta, एक टीस्पून Jeera, फिर कूटा हुआ जो अदरक लहसुन का पेस्ट है वो डाल देंगे। अगर आप चाहें तो मिक्सी वाली पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। तो अदरक और लहसुन को हम करीब दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भूनते रहेंगे ताकि इसका जो कच्चा टेस्ट है वो निकल जाए। तो अदरक लहसुन अच्छे से पकते ही हम इसमें ऐड कर देंगे हरी मिर्च। तो यहाँ पे मैंने दो हरी मिर्चों का इस्तेमाल किया है, अगर आप चाहें तो कम ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और ऐसे बड़े टुकड़ों में काटने का फ़ायदा ये है कि अगर बच्चे खा रहे हो तो मिर्ची आसानी से दिखेगी और वो साइड में निकाल सकते हैं। मिर्ची को भी हमने भून लिया अच्छे से। फिर हम इसमें डाल देंगे प्याज। तो जैसे कि मैंने बताया था, मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज को ऐसे लंबे काट के लिया था। इन्हें भी हम भून लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, मतलब ब्राउन नहीं करना है, बस इन्हें सॉफ्ट होने तक भूनते रहना है। प्याज अच्छे से सॉफ्ट होने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटर। I am sorry, मैं पहले बताना भूल गई कि हमें टमाटर का भी यूज़ करना है। तो एक मीडियम साइज़ का टमाटर भी मैंने यूज़ किया, उसे भी भून ले जब तक वो सॉफ्ट नहीं होता। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे सारी सब्जियाँ। वैसे इंग्रेडिएंट्स की जो लिस्ट है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मेंशन की है, आप वहाँ जाके देख सकते हैं। तो गाजर, फूलगोभी और आलू डालने के बाद हम इसे भी भून लेंगे करीब दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पे। फिर इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे फ्रोज़न मटर। अगर आप चाहें तो फ्रेश मटर भी यूज़ कर सकते हैं। तो मटर को भी करीब एक मिनट तक हम भूनते रहेंगे मीडियम फ्लेम पे।
सब्जियाँ अच्छे से फ्राई होने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक टीस्पून हल्दी पाउडर। इसी के साथ हम डाल देंगे एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से डाल सकते हैं। फिर हम डालेंगे एक टीस्पून Garam Masala Powder. बस ये तीन ही मसाले डालने हैं और कुछ भी नहीं डालना है इसमें। मसालों को भी अच्छे से भून ले करीब एक मिनट तक। जैसे ही मसालों का कच्चापन निकल जाए, फिर हमने जो सोक किया हुआ चावल और दाल था उसे इसमें ऐड कर देंगे। अब चावल और दाल को मसाले और सब्जियों के साथ अच्छे से मिला लें। तो करीब दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पे चावल और दाल को भी हम सारे मसालों के साथ अच्छे से भून लेंगे, जिससे khichdi का जो टेक्सचर है वो बहुत ही बढ़िया आएगा। तो बस अब हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। तो यहाँ पे मैंने एक कप चावल और एक कप दाल यानी कि टोटल दो कप ग्रेन्स का यूज़ किया। तो उस हिसाब से हमें इसमें थ्री टाइम्स पानी डालना है, यानी कि छः कप पानी। अब पानी डालने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे नमक स्वाद अनुसार। नमक ऐड करके सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लें और फिर हम इसमें ऐड कर देंगे फ्रेश कटा हुआ धनिया पत्ता। तो धनिया पत्ता से khichdi की जो टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा एनहांस हो जाती है। इसे भी मिक्स कर ले अच्छे से। तो बस अब हम क्या करेंगे, Pressure Cooker का जो ढक्कन है वो लगाएंगे और इसमें तीन सीटियाँ आने देंगे। तो सबसे पहली जो सीटी है वो हाई फ्लेम पे लानी है और बाकी की जो दो सीटियाँ है वो एकदम मीडियम फ्लेम पे लानी है। तीन सीटी के बाद हम गैस की फ्लेम को ऑफ करेंगे और Pressure Cooker में जो प्रेशर है वो सारा रिलीज़ होने देंगे। प्रेशर रिलीज़ होने के बाद हम सावधानी से Pressure Cooker का ढक्कन हटाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमारी जो khichdi है वो पक के बिल्कुल तैयार है। अब khichdi पक के तो बिल्कुल तैयार है, लेकिन हल्का हमें लिक्विड ही करना है इसे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, khichdi को एक पैन में निकालेंगे। अब ये स्टेप बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको गाढ़ी khichdi पसंद हो तो ये करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन जो स्टैंडर्ड khichdi का टेक्सचर होता है ना, उसे अगर आपको अचीव करना है तो उसके लिए ये स्टेप कम करना बहुत ही ज़रूरी है। तो khichdi को पूरा पैन में निकालने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे एकदम गर्म पानी, मतलब लिटरली बॉइलिंग पानी होना चाहिए। वो बोलते हैं ना खौलता हुआ पानी। ठंडा या फिर मीडियम टेम्परेचर का अगर आप पानी ऐड करेंगे ना तो khichdi का टेक्सचर एकदम बर्बाद हो जाएगा। इसलिए ये ज़रूर याद रखें कि आपको एकदम बॉइलिंग वाटर ही डालना है। तो मैंने यहाँ पे करीब एक कप बॉइलिंग वाटर डाला और इसे इस khichdi में मिला लेंगे। पैरेलली हम तड़का भी तैयार कर लेते हैं। इसके लिए यहाँ पे मैंने दो टेबलस्पून देसी घी का यूज़ किया है। देसी घी का ही तड़का दे, उससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल। घी अच्छे से गर्म होते ही हम डालेंगे एक टीस्पून Jeera, पाव टीस्पून हींग पाउडर, इसी के साथ एक सूखी लाल मिर्च और पाँच से छः लहसुन की कलियों को एकदम बारीक काट के डालेंगे हम। थोड़ा सा फ्रेश कटा हुआ धनिया पत्ता, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है, और साथ ही साथ आधी टीस्पून लाल मिर्च पाउडर।
तो तुरंत गैस की फ्लेम को ऑफ करके हम इसे khichdi के ऊपर डाल देंगे। तो यस, आपने देखा एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल दिख रही है ना हमारी khichdi. सिर्फ दिखने में ही नहीं, ये टेस्ट और टेक्सचर में भी एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल जैसी बनी है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर बना के देखें और मुझे कमेंट्स में बताएं कि आपको कैसी लगी। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और टेस्टी रेसिपी के साथ। Till then, enjoy your khichdi.